दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अलार्मिंग जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट को, जो यूएसए, UK और इजराइल के लिए टेंशन बन चुका है। रिपोर्ट्स ऐसी आ रही हैं कि रशिया ने सीक्रेटली Iran को Nuclear Weapons दिए हैं और ये डील शायद यूएस, UK इंटेलिजेंस एजेंसीज के रडार से निकल गई है। ये देखिए, ये न्यूज़ है कि alarm in UK and US over possible Iran Russia nuclear deal. अब देखिए भाई, आज की दुनिया में जियोपॉलिटिक्स काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल हो गया है। जब भी दो बड़े देश एक न्यूक्लियर डील करते हैं, दुनिया भर में पैनिक मच जाता है। अब हम डिटेल में जो है वो इस पूरी सिचुएशन को समझेंगे, इसका असर कैसे हो सकता है ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स पर, उसको भी जो है वो हम डिटेल में देखेंगे। Russia Iran nuclear deal, आखिर ये हो क्या रहा है? दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो डील है ये है क्या। तो रिपोर्ट्स कह रही हैं कि रशिया ने Iran के साथ एक सीक्रेट न्यूक्लियर वेपन डील की है। हाँ, ये कोई न्यूक्लियर डील नहीं है, बल्कि प्रॉपर Nuclear Weapons ट्रांसफ़र या फिर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात यहाँ पर हो रही है। अब देखो भाई, यहाँ पर दो सिनेरियो सामने आते हैं। या तो रशिया ने तीन चार न्यूक्लियर बॉम्ब Iran को चुपके से दे दिए हैं और अब Iran डिसाइड करेगा कि कब और कैसे उन्हें दुनिया के सामने दिखाना है, या फिर रशियन साइंटिस्ट ने Iran को पूरा टेक्नोलॉजी दे दिया है और न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने का, जिसमें यूरेनियम एनरिचमेंट भी शामिल है। तो ये दो सिनेरियोज जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अब ये जो डेवलपमेंट है ना, ये वाकई में काफ़ी शॉकिंग है। अब वेस्ट यानी यूएसए और UK को ये डर है कि कभी भी Iran एक न्यूक्लियर टेस्ट कर सकता है और ऑफिशियली अपने आप को Nuclear Weapons वाली कंट्री जो है वो डिक्लेयर कर देगा। Russia interest give and take in geopolitics. अब आप सोच रहे होंगे कि रशिया को इस डील से क्या फ़ायदा है, क्या रशिया ये सब फ्री में कर रहा है? Of course not. Geopolitics में फ्री लंच कभी नहीं होता। रिपोर्ट ये कह रही है कि Iran ने रशिया को बैलिस्टिक मिसाइल प्रोवाइड कराए हैं जो रशिया यूक्रेन के खिलाफ यूज़ करेगा। रशिया को यूक्रेन के एयर डिफेंस सिस्टम को कंफ्यूज करना है और इसके लिए उनको हर तरह के वेपन्स जो है वो चाहिए। अब ये जो Iran है ना, ये सस्ते में बैलिस्टिक मिसाइल्स जो है वो प्रोवाइड करवा सकता है, जो कि यूक्रेन जो एरिया है या सिटीज़ है वहाँ की, वहाँ पर जो है वो गिरेंगे। अब ये जो डील है इसके बदले में रशिया ने Iran को Nuclear Weapons या फिर टेक्नोलॉजी जो है वो ट्रांसफ़र कर दी है। देखिए भाई, जब भी कोई देश है फ्री में चीज़ें ट्रांसफ़र नहीं करेगा, है ना, कहीं ना कहीं उसका भी फ़ायदा होगा। तो Iran ने जो है वो सस्ते में बैलिस्टिक मिसाइल्स जो है वो प्रोवाइड कराया, या रशिया ने Iran को क्या किया भाई, Nuclear Weapons या फिर टेक्नोलॉजी जो है वो ट्रांसफ़र कर दी, जो रिपोर्ट्स जो है वो कह रही हैं। तो अब ये जो डील हुई है इस चीज़ को लेकर यूएस और UK में काफ़ी ज़्यादा पैनिक जो है वो मच गया है।
Israel fear impact on Middle East tension. अब देखिए भाई, यहाँ सबसे ज़्यादा चिंता इसराइल को हो रही है। अब क्यों? तो देखिए, अगर Iran एक न्यूक्लियर वेपन टेस्ट करता है, चाहे वो रशिया का दिया हुआ हो या फिर Iran ने खुद बनाया हो, तो इसराइल के लिए एक बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट खड़ा हो जाएगा। इसराइल की रूलिंग पार्टी और अपोजिशन दोनों इस इशू पर एक हो सकती हैं और इसराइल अपने डिफेंस को लेकर और भी ज़्यादा जो है वो एग्रेसिव हो सकता है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल जो है वो बताती हूँ। अगर हम एक एग्जाम्पल के तौर पर लें तो मान लो Iran एक न्यूक्लियर टेस्ट कर देता है, तो उस केस में इसराइल को भी अपने न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को ओपनली डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ सकता है और ये जो सब है ये मिडिल ईस्ट के पावर डायनामिक्स को बिल्कुल जो है वो बदल देगा। Geopolitical consequences instability in the region. देखिए, अगर Iran ऑफिशियली Nuclear Weapons वाला कंट्री बन जाता है तो दुनिया भर में टेंशन और बढ़ेंगी। आप इमेजिन करिए कि दुनिया के पावर हाउसेस जैसे यूएस, रशिया, चाइना और इंडिया भी इस इशू में इन्वॉल्व हो सकते हैं, खासकर पीस टॉक्स के लिए। Nuclear Weapons का होना सिर्फ पावर नहीं है बल्कि रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है और इस बात को इंश्योर करना होगा कि Nuclear Weapons का यूज इररेस्पॉन्सिबली ना हो। अब मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताती हूँ कि यहाँ पर एक और पॉसिबिलिटी जो है वो बन सकती है। वो क्या है? तो इजराइल इजराइल Iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर प्रेम्प्टिव स्ट्राइक करने का प्लान बना बना ले। ऐसा इसलिए क्योंकि इसराइल कभी नहीं चाहेगा कि उसके बिल्कुल पास एक हॉस्टाइल न्यूक्लियर आर्म नेशन हो। अब रशिया का जस्टिफिकेशन जो है वो क्या है वो देखते हैं। So Russia justification a counter to western support to Ukraine. अब जो Putin है ना, उनका स्टांस भी समझना जरूरी है। रशिया का ये कहना है कि जब वेस्टर्न कंट्रीज ओपनली यूक्रेन को आर्म्स और सपोर्ट दे रही हैं तो रशिया भी उनके दुश्मन कंट्रीज को वेपन्स दे सकता है। Putin कहते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज ने यूक्रेन को बैलिस्टिक मिसाइल्स और इवन केमिकल वेपन्स भी दिए हैं और रशिया अब Iran को वेपन्स दे रहा है इस सिचुएशन को बैलेंस करने के लिए। रशिया का ये भी कहना है कि अगर वेस्ट यूक्रेन को आर्मिंग जो है ये कर सकता है तो रशिया भी जियोपॉलिटिक्स में अपनी चाल चल सकता है। इसलिए ये जो सीक्रेट डील हुई है उससे सरप्राइज नहीं होना चाहिए। तो देखिए भाई, Putin ने अपना स्टेटमेंट जो है वो दे दिया है। अब हम कंक्लूजन पर आते हैं। तो दोस्तों, ये पूरी स्टोरी मैंने आपको बता दी रशिया और Iran का जो सीक्रेट Nuclear Weapons डील हुआ है उसके बारे में, और कैसे जो है ये इफेक्ट कर सकता है या कहना चाहिए UK और यूएस के लिए खतरनाक है, किस तरीके से पैनिक सिचुएशन बना दिया है इन कंट्रीज के बीच में, वो भी आपको थोड़े दिनों में दिख जाएगा या कहना चाहिए ऑफिशियली रिपोर्ट्स आ जाएँगी।
सो वेस्ट पर्टिकुलरली USA और UK में पैनिक मच गया है एक तरीके से। आने वाले कुछ महीनों में हमें और भी ज़्यादा डेवलपमेंट्स देखने को जो है वो मिलेंगी और ये टेंशन और भी बढ़ सकता है मिडिल ईस्ट और ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स में। मैं आपको इस इशू पर अपडेट जो है वो रखूंगी। जैसे ही मेरे पास कुछ और न्यूज़ या अपडेट आती है मैं नेक्स्ट वीडियो में जो है वो आपके साथ शेयर कर दूंगी। वीडियो आपको कैसा लगा हो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। आपके क्या विचार है वो भी आप लिख सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।